लगता नहीं दिल कहीं बिन आपके। आप जब एक बार स्टेज पे जाते हो ना और जब लाइट पड़ती है आपके ऊपर और कुछ है वो एक कुछ मैजिक है जो क्रिएट होता है और तब से मुझे लगा कि यार ये करना है, ये बहुत कमाल की चीज़ है।
हाँ।
आपको तोड़ता भी बहुत है, अगर आप टूट गए ना तो आप निकल गए, फिर वो टिके रहना बहुत ज़रूरी है।
हम्म। फिर निकल गए। यहाँ टिके रहना बहुत ज़रूरी।
सच में टिके, अगर आप टिके रहेंगे ना तो आपको काम मिलेगा और आप अपने काम को लेकर के ऑनेस्ट हैं तो आपको काम मिलेगा।
हम्म। हाँ।
अब सक्सेस का पैमाना आप जितने इंसान की जितनी ज़रूरत बढ़ती जाती है, आप, आप कभी भी आप खुश नहीं रहते। को एक्टर को सुन रहे हो, इवन आप ऑफ स्टेज भी हो तो आपको को एक्टर को सुनना है कि कब मेरा सीन आएगा, कब मेरा वो होगा, क्या सीन चल रहा है।
हाँ।
उसी बीच में बहुत सारी चीज़ें होते रहती है, तो आप पूरी तरह से अवेयर होते हो।
अवेयर
क्या कमी रह गई तुमको।
NSD तो नाम आप लोग ने सुना ही होगा। NSD ऐसे ऐसे कलाकार पैदा करती है जिनको जाहिर सी बात है मुंबई शहर में तो बोलो या इंडिया में किसी भी शहर में स्ट्रगल करने की कम ज़रूरत पड़ती है। तो आज मिलते हैं NSD के पास आउट Satish Badal से, राघव के साथ।
All right, my name is Raaghav Parmar and Filmi Talks में आज हमसे बातचीत करने के लिए बहुत कमाल के actor NSD pass out Satish Badal हैं, जिनसे बहुत सारी बातचीत होने वाली है। इनको आपने काफ़ी वेब सीरीज, मूवीज में देखा है। सो, सबसे पहले welcome and कैसे हैं आप?
मैं बढ़िया हूँ राघव, एंड thank you मुझे बुलाने के लिए Indian Film History का।
Thank you so much. And सबसे पहले मेरा पर्सनल सवाल है, uh, राधिका आप्टे के साथ काम करके कैसा लगा?
जी, बहुत अच्छा लगा उनके साथ, तो बहुत ही कमाल का एक्सपीरियंस था। आ, उस फिल्म के साथ बहुत हिस्ट्री है मेरी कि मुझे मैं कैसे उसमें काम किया, आ, वो मैं बताऊंगा आपको।
<laughs> और uh, गौहर खान को तो आपने चॉकलेट भी दी, तब कैसा लगा?
<laughs> बढ़िया लगा सर,
मतलब मेरी दोनों फेवरेट है और दोनों के साथ आपने काम किया तो मुझे बहुत अच्छा लग रहा है।
thank you, thank you
सो, ये जो बिहार का लड़का है वो बॉलीवुड तक कैसे पहुंचा?
जी. ये बहुत बड़ी जर्नी है। Actually being from middle class family, lower middle class family, मैंने सोचा नहीं था कि मैं यहाँ तक आ पाऊँगा, जो भी अभी मैं कर रहा हूँ।
हम्म।
एक्चुअली uh, मैं एक्टिंग में आऊँगा ये भी मुझे पता नहीं था।
okay.
uh, मुझे बचपन से गाने का बहुत शौक़ था, तो मैं गज़लें सुनता था और उसको कॉपी करता था।
अरे वाह।
कहीं से मेरी ट्रेनिंग नहीं थी, तो मैं ऐसे ही स्कूल में गाता था, कभी कुछ फंक्शन हुआ तो।
हम्म।
और एक बार आ, मेरे स्कूल में, आ, मैं सिक्स्थ स्टैंडर्ड में होऊंगा तो आ, वहाँ पे एक नाटक एक फेस्टिवल के लिए नाटक बनाया जा रहा था, तो मैं उसमें पार्टिसिपेट किया, बट मेरे पिताजी ने अलाउ नहीं किया, रिहर्सल के बीच में मुझे छोड़ना पड़ा।
हाँ। ओके। हम्म।
तब से मैं और एक्टिंग से दूर होने लग गया।
हम्म।
अ, उसके बाद फिर जब मैं टेंथ में था तो फिर एक एनुअल फंक्शन था, तो उसमें भी नाटक के ग्रुप्स आए हुए थे जो ट्रेनिंग दे रहे थे, तो मैं भाग नहीं लिया उसमें।
हम्म।
तो मैं गाने में भाग लिया, पार्टिसिपेट लिया, तो वहाँ पे मैंने गाने गाए थे कुछ, एक दो गज़लें गाई थी और एक आ, मैं टेंथ क्लास में था, 2003 की बात है जी।
हम्म। ओके। कौन सी क्लास की बात बता रहे हैं आप? हम्म, हम्म।
तो वो गाना गाया तो बहुत लोगों ने नोटिस किया। तो वहाँ पे मैं बेसिकली मैं बिहार से, सहरसा एक डिस्ट्रिक्ट है वहाँ से हूँ जी।
हम्म।
तो वहाँ पे कुछ थिएटर ग्रुप थे, उसमें से एक ग्रुप था इप्टा।
ओके।
तो वहाँ के जो डायरेक्टर थे उन्होंने मुझे बताया कि तुम क्या करते हो, आओ नाटक करते हैं।
हम्म।
तो तभी मैंने अपना टेंथ क्लियर किया ही था, तो टेंथ के बाद दो तीन महीने आपके पास टाइम होता है, तो मैं भी चला गया कि चलो ठीक है, गाने का मौका मिलेगा, चलो करते हैं, बस देखने गया था।
हम्म। कुछ करते हैं। हम्म।
और वहाँ एक वहाँ पे एक नाटक हो रहा था जो कविताओं का मंचन था वो, तो मैं उसमें पार्टिसिपेट किया।
ओके।
तो मैं बैकग्राउंड म्यूज़िक देता था जिसमें अलग अलग जानवरों की आवाज़ निकालता था मैं, <laughs> तो उसके लिए मुझे अवार्ड मिल गया था शो में।
अरे।
और नेक्स्ट जब इसका शो होना होना था तो उसके जो एक्टर थे वो बीमार थे कुछ, तो डायरेक्टर ने सडनली मुझे बोला कि तुमको करना है, तो मैं डर गया, बट मैंने किया और बहुत तारीफ़ें हुई।
हम्म। हम्म।
और कहते हैं ना राघव भाई कि आप जब एक बार स्टेज पे जाते हो ना और जब लाइट पड़ती है आपके ऊपर और कुछ है वो एक कुछ मैजिक है जो क्रिएट होता है, और तब से मुझे लगा कि यार ये करना है, ये बहुत कमाल की चीज़ है, लोग अटेंशन आपको देते हैं, आप आ, शो के बाद लोग मिलने आते थे, तारीफ़ें की, तो अच्छा लगा।
हाँ।
उसके बाद से मैंने फुल टाइम इसमें देना शुरू किया।
हम्म।
2004 से मैं फुल टाइम थिएटर में एंटर कर लिया।
ओके।
तो अभी 2024 में 20 साल हो गए अभी उसको जी।
अरे सुपर, मतलब सिंगर बनना चाहते थे फिर एक्टिंग,
तो हाँ, और उस, उसके साथ मैं एक्टर, और ये एक कसक रह गई मेरी अं, मेरे अंदर की आ, मैं सिंगिंग सीख नहीं पाया उस तरीके से, बट गा लेता हूँ।
लेकिन एक्टिंग बहुत कमाल की कर लेते हैं आप, क्योंकि काफ़ी वेब सीरीज में मैंने भी आपको देखा, आपके वो सीन्स देखे हैं, चाहे वो रवि किशन के साथ हो चाहे किसी और के साथ, लेकिन super.
<laughs> हाँ जी जी जी, thank you.
so Family support कैसा था दैट टाइम की सिंगिंग में चाहे एक्टिंग में?
जी, एक्चुअली मेरी फैमिली में दूर दूर तक कोई आर्ट और इन सब चीज़ों से कोई नाता नहीं था उनका।
हम्म।
और अब अगर आप जानते होंगे तो अगर तो वहाँ पे बिहार में जो मेरा मेरा मतलब मैं जिस गांव से हूँ तो वहाँ पे ज़्यादातर लोग गवर्नमेंट जॉब मिल जाए या फिर इंजीनियरिंग, इसके पीछे सब भागते हैं।
हाँ। हाँ।
और मैं पढ़ाई में अच्छा था,
हम्म।
तो सब चाहते थे कि पढ़ाई में जाए और ये सब चीज़ें करे। और टेंथ के बाद जो होता है स्टूडेंट का बहुत क्रूशियल टाइम होता है, वहाँ पे आप उसमें आपको जो होता है कि आपको कुछ एकेडमिक पढ़ाई करनी चाहिए ताकि आप इंजीनियरिंग करें या डॉक्टरी, जो भी आपको करना होगा।
हम्म। जी।
तो मैं सडनली थिएटर में घुस गया।
हम्म।
तो फैमिली में वैसा कोई सपोर्ट रहा नहीं मेरा। अ, मेरे पिताजी बहुत ख़िलाफ़ थे मेरे, और जो गांव का माहौल था वो भी, मतलब मैं शहर में रहता था सहरसा में, मेरा गांव वहाँ से तीस चौंतीस किलोमीटर था, तो हम जाते आते रहते थे।
हम्म। हम्म। ओके।
तो गांव के भी आसपास के जो लोग थे वो भी ताने मारते थे।
ये क्या कर रहा है?
हाँ, तो हमारे बिहार में है कि नचनिया बन गया, ये बन गया, ऐसा हो गया, तो उनको अच्छा नहीं लगता था।
अरे। हम्म।
तो वो इस चीज़ के मतलब अगेंस्ट थे।
हम्म।
माँ मेरी बहुत सपोर्ट करती थी। तो वो आ, मैं जब थिएटर करता था या रिहर्सल करता था, शो करके आता था, तो रात को चुपके से दरवाज़ा खोलती थी, डर से कि पिताजी से डांट ना पड़ जाए।
अरे। हम्म।
तो ऐसे ही रहा। देन मैं अपना जब इंटर पास किया तब मैं पटना आना चाहता था। तो मैं पटना आया तो पिताजी ने कहा कि नहीं तुम पढ़ोगे तो हम सपोर्ट करेंगे तुमको, नहीं तो तुम जाओ, जैसे जो करना है करो।
हम्म।
तो मैंने चैलेंज के तरीके से लिया और फिर मैं आया पटना। तो फिर वहाँ से मेरी जर्नी थिएटर की शुरू हुई। आ, पैसे नहीं थे, कुछ काम नहीं था उस तरह से। आ, अब स्टूडेंट लाइफ में आपको कहाँ से आप सर्वाइव कर पाते हो।
कहाँ से?
तो मैं एक मॉल में जॉब भी किया।
अरे।
<laughs> फिर लगा कि यार ये क्या कर रहा हूँ, जो होता है, जो स्ट्रगल होता है, थिएटर में ही मेरी स्ट्रगल चालू हो गई थी।
हम्म,
तो आ, फिर वहाँ से कुछ NSD के वर्कशॉप्स किए और फिर मैं कुछ टाइम के लिए कोलकाता चला गया, वहाँ डेढ़ साल थिएटर किया।
हाँ।
तो उस बीच में 2006-7 के दरमियान बिहार सरकार के कुछ परियोजना आते थे, तो उसमें जैसे नारी शिक्षा परियोजना थी, तो उसमें कुछ नुक्कड़ नाटक होते थे जिसमें एक्टर्स की ज़रूरत होती थी।
ओके। हम्म।
तो मैं उसमें जाके आ, काम करता था छः महीने, ताकि कुछ पैसे आ जाए, ताकि मैं उससे मैं फुल टाइम थिएटर कर सकूँ।
हम्म।
तो ये मेरा जर्नी रहा उसमें। फिर मैं कोलकाता गया, फिर वहाँ से मैं NSD.
NSD के बाद कोलकाता?
जी नहीं, पहले कोलकाता गया मैं।
पहले कोलकाता।
हाँ, वहाँ पे एक ग्रुप है अल्टरनेटिव लिविंग थिएटर, अल्टरनेटिव लिविंग थिएटर, तो वहाँ पे मैं ज्वाइन किया और देन वहाँ मैंने डेढ़ साल थिएटर किया।
हाँ। ओके।
उसके बाद मैंने NSD Sikkim के लिए अप्लाई किया था। तो मैं से 2013-14 में वहाँ पे पढ़ाई की। फिर उसके बाद वहाँ से निकलने के बाद फिर ये एक दूसरा चैलेंज था कि अब मुंबई जाना है, अब थिएटर तो नहीं करना है उतना, मतलब क्योंकि थिएटर में उतना स्कोप आपके पास नहीं होता है।
अब मुंबई जाना। हम्म, हम्म।
तो फिर सोचा अब क्या किया जाए, तो पढ़ाई करते हुए मैंने स्कॉलरशिप एक आता है, प्रोग्राम होता है मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर का, तो वो मैंने अप्लाई किया कि यहाँ से कुछ पैसे आ जाएंगे तो मैं उस पैसे से आ, मुंबई आ जाऊंगा, क्योंकि और कोई सपोर्ट था नहीं मेरे पास।
हम्म, हम्म। बिल्कुल।
तो अप्लाई किया, फिर दिल्ली में उसका इंटरव्यू हुआ और उसमें हो गया मेरा।
हम्म, हम्म।
तो 2014 में पास आउट होने के बाद फिर मैं कुछ 8-9 महीने के लिए मैं सोचा कि चलो कुछ बॉडी पे काम कर लिया जाए अगर, क्योंकि मुंबई जाने से डर लगता था कि वहाँ जा कर के आप तैयारी नहीं कर सकते, आप आपको वहाँ पे कंपटीशन करना होता है, तो आपको आप अगर छूट जाएंगे पीछे कि नहीं यार ये रह गया, ये करना था यार, तो मुंबई ऐसी जगह है कि जहाँ पे आप प्रिपेयर होके आइए, ताकि आप आपका जो है, आप जो जोन में काम करते हैं आपको उसमें काम मिले।
हम्म। हम्म। हाँ।
तो मैं छाऊ सीखने चला गया था।
ओके।
सरायकेला एक जगह है झारखंड में, तो मैं वहाँ पे 8-9 महीने रहा।
हम्म।
जो वो एक तरह से मार्शल आर्ट और मिक्स क्या कहते हैं डांस फॉर्म है, class semi classical dance form है ये। तो मैंने 8 महीने सीखा। Then 2015 में मैं यहाँ आ गया मुंबई। तो यहाँ से फिर फिल्म की जर्नी शुरू हुई।
जर्नी शुरू हुई।
जी
सो, ये कह सकते हैं कि देश के कोने-कोने में आपने चीज़ें सीखी फिर
जी जी जी। थिएटर करने के दौरान मैंने बहुत जगह घूमा, वर्कशॉप्स किए, शोज़ किए।
लोग अ, अपने शहरों से या तो दिल्ली जाते हैं या मुंबई आते हैं।
हम्म।
आप कोलकाता गए?
जी, एक्चुअली क्या था ना कि जब मैं जब भी मैं थिएटर करता था तो उस वक्त तो अ, अगर किसी डायरेक्टर का काम मुझे अच्छा लगता था तो मैं मैं बैग पैक करता था, उनके पास चला जाता था कि मुझे आपके साथ काम करना है।
हम्म।
तो उस वक्त कोलकाता में जो अल्टरनेटिव लिविंग थिएटर के डायरेक्टर थे प्रबीर गुहा जी, तो हमारे शहर में उन्होंने एक शो लेके आए थे।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो वो शो देखा तो बहुत ही फिज़िकल उनका काम होता है, अभी भी वो करते हैं, और थर्ड थिएटर और पीटर ब्रुक को लेकर के उनको उन्होंने कुछ काम किया हुआ है।
हम्म। हम्म।
तो तो मुझे वो बहुत इंटरेस्टिंग लगा, क्योंकि हम जो थिएटर करते थे, मैच्योर थिएटर करते थे, जिसमें लंबे लंबे डायलॉग होते थे और हाथ पैर अपना चलाना और कुर्सी टेबल लाउड होता था, यस।
ओके। हम्म, हम्म। अरे वो थोड़ा लाउड टाइप।
तो मैं सोचा कि ये जो है एक फॉर्म है एक तरह से जो जिसमें आप आप कम से कम बोल के आप फिजिकली आप कितना एक्सप्रेस कर सकते हैं चीज़ों को।
हम्म।
तो मुझे बड़ा इंटरेस्टिंग लगा, तो मैंने उनको फ़ोन किया और मैं पहुंच गया उनके ग्रुप में। तो मैं वहीं रह के 1.5 साल उनके साथ थिएटर किया। जी।
सो फिलहाल कोई अ, पुलिस ऑफिसर का किरदार कर रहे हैं? मुझे बहुत अच्छी रख रखी है।
<laughs> नहीं, एक्चुअली क्या हो गया ना कि अगर आपको किसी एक लुक में काम मिलने लगता है तो फिर बहुत मुश्किल हो जाता है उसको <laughs> हटाने में।
हाँ। हम्म।
तो वो मैं जब Khakee किया था तो मैं इस लुक में काम किया था, तो ये थोड़ा सा जो है मेरा कैरेक्टर जो है वो पॉपुलर हो गया।
हम्म। ओके।
तो उसके बाद जो है इसी लुक में सब फ़ोटोज़ और जो भी है ऑडिशंस मांगने लगे, तो ये लुक रह गया।
हम्म।
अ, बहुत लोग बोलते हैं कि आप पुलिस ऑफिसर का काम कर, लेकिन आज तक मैंने कोई पुलिस ऑफिसर का काम नहीं किया।
अरे, लेकिन आपका लुक लाइक मतलब सेम कि अभी आईपीएस ऑफिसर वगैरह के किरदार निभा रहे।
अ, जी। जी, जी, जी। जी, एक सीरीज़ मिली अ, अभी बीच में, अभी उसका इलेक्शन की वजह से वो थोड़ा सा पोस्टपोन हो गया है, तो उसमें एक एसीपी का कैरेक्टर है, तो अब हाँ, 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 हाँ।
हम्म। अरे वाह, मतलब मैंने सही गे-, गेस कर दिया।
जी।
सो, uh, एक्टिंग तो बहुत दमदार चल रही है, आपने बता भी दिया कि सिंगर बनना चाहते थे, गाना तो फिर अच्छा गाते ही होंगे, अगर दो लाइन सुना दे तो बहुत अच्छा लगेगा हमारे जितने व्यूअर्स हैं उनको।
जी। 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 अ, Khakee में एक गाना गाया था मैं, अ, वही सुना देता हूँ, वही लोग सुनना भी चाहते होंगे तो।
हम्म।
जिए तो जिए कैसे बिन आपके, लगता नहीं दिल कहीं बिन आपके। तो एक तोला सिंह का कैरेक्टर का जी।
वाह, नाइन्टीज़ का ना, नाइन्टीज़ के सिनेमा में और आज के सिनेमा में कितना फर्क?
अ, बहुत फ़र्क है, मतलब अभी जो है कंटेंट जो है बहुत ज़्यादा, जो अभी सब बातें करते हैं कि अभी कहानी, कंटेंट ये ज़्यादा इम्पोर्टेंट हो गया।
हम्म, हम्म।
और नाइन्टीज़ के टाइम में ज़्यादातर हम देखते थे कि एक हीरो होता था, एक विलेन होता था, एक लव स्टोरी होती थी, बहुत सारे फाइटिंग सीन्स होते थे और अ, गाने होते थे।
हाँ,
इसी के बीच वो फिल्में ऐसी बहुत कम ऐसी फिल्में हैं जो नाइन्टीज़ में जो अ, जैसे आमिर खान ने बहुत सारी ऐसी फिल्में की है जो अ, बहुत ही लीक से हट के रही है।
बिल्कुल, यस, लगान है, इसके अलावा काफ़ी गुलाम, सरफरोश।
अ, जी, लगान, गुलाम, अ, सरफरोश, तो इस तरह की फिल्में वो करते थे चैलेंजिंग।
हम्म,
बाकी नाइन्टीज़ में मतलब ज़्यादातर मुझे लगता है नाइन्टीज़ का जो ऐसा दौर था ना, वो म्यूज़िक का दौर था वो।
हम्म,
उस वक्त म्यूज़िक बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट रोल प्ले करता था कि बहुत बिल्कुल बिल्कुल।
हाँ, इसीलिए वो कहते हैं कि नाइन्टीज़ जैसे गाने अब मुश्किल हो गए बनने।
बहुत सारी फिल्में अ, ऐसी बनी जो एक्चुअली में वो एल्बम थी, एक म्यूज़िक एल्बम होता था और एल्बम हिट हो जाता था तो उसके ऊपर फिल्म बन जाती थी।
हाँ, फिल्म बन जाती थी।
जैसे कि आशिकी एक फिल्म है जो, हाँ, पहले गाना आया था, म्यूज़िक आया था और म्यूज़िक हिट हुआ तो उस उसके ऊपर फिल्म बन गई।
आशिकी, हाँ, पहले गाना आया then फिर फिल्म। हम्म, मूवी बन गई। सो आर्ट इम्पोर्टेंट है या कमर्शियल सिनेमा, दोनों में कौन सा सिनेमा ज़्यादा इम्पोर्टेंट है?
देखिए, इम्पोर्टेंट दोनों ही हैं।
हम्म,
अब, अब मतलब मुझे लगता है कि इसको कंपेयर नहीं करनी चाहिए।
हम्म,
आ, उन उनका भी एक अलग एक बिजनेस है, एक फॉर्म है और वो भी एक आर्ट फॉर्म, मतलब हम मुझे लगता है कि आर्ट और कमर्शियल दोनों ही आर्ट, मुझे लगता है दोनों में आर्ट का ही काम होता है, आ, दोनों में उतना ही मेहनत लगता है।
कमर्शियल। हम्म,
लेकिन आ, अ, क्या कहते हैं कमर्शियली जो है कोई फ़िल्म जो कमर्शियल फ़िल्म जो होता है वो ज़्यादातर मास को अट्रैक्ट करता है, जिसमें उनको अपना हीरो देखना होता है।
हम्म।
और कभी-कभी हमें भी अच्छा लगता है कोई हीरोइज़्म वाला फ़िल्म हो जिसमें आपको बहुत ज़्यादा दिमाग लगाने की ज़रूरत नहीं है, आप तीन घंटे गए या दो घंटे गए, एंटरटेन हुए उसमें।
हम्म। यस।
आर्ट फ़िल्म में बहुत ही आर्टिस्टिक होती है, बारीक होता है उसमें अभिनय और कहानी बहुत इम्पोर्टेंट होती है।
बारीकियों का। हम्म।
तो अब अब मुझे लगता है कि आज के टाइम में ये दोनों भी बहुत पैरेलली ग्रो कर रहे हैं बहुत।
चल रहे हैं। ओटीटी प्लेटफॉर्म आने के बाद कह सकते हैं ये।
यस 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 ये बेसिकली ये कोविड के बाद से एक तरह से रेवोल्यूशन ही आया है।
हम्म। सो uh, काफ़ी थिएटर के अच्छे आर्टिस्ट हैं, उनका कहना है कि हम कमर्शियल सिनेमा नहीं करेंगे या सिनेमा नहीं करेंगे, हम सिर्फ थिएटर करेंगे।
हम्म,
किस हद तक वो सही है और आपका क्या मानना है इसको लेकर?
हम्म। मुझे लगता है कि सब करना चाहते हैं।
हम्म।
अगर कोई कोई कहते हैं कि हम नहीं करेंगे तो आ, पता नहीं वो अलग ही प्लेनेट से होंगे या हो, होंगे कुछ लोग जो सच में नहीं करना चाहते होंगे।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो अगर वो नहीं करना चाहते होंगे तब तो वो अच्छे से कहीं पे थिएटर कर रहे होंगे, मुंबई में नहीं होंगे वैसे लोग।
हम्म। हम्म।
क्योंकि अगर वो मुंबई में हैं तो तो वो करना चाहते हैं।
करना चाहते हैं। हम्म।
हो सकता है कि नहीं मतलब उस तरह से चीज़ें नहीं बन रही है तो होता है ना कि हाँ अंगूर खट्टे हैं।
एक अंगूर खट्टे हैं, ये सही कह रहे हो।
<laughs> तो तो है, लेकिन करना सब चाहते हैं।
क्योंकि मैंने काफ़ी लोगों को ये कहते हुए भी सुना है कि अ, नहीं सीरियल नहीं करना, मैं सिर्फ फिल्म करूँगा।
मुझे ऐसा लगता है कि जी आ, ये मैं मानता हूँ कि सीरियल लोग कहते हैं कि मुझे नहीं करना, बचना चाहते हैं, क्योंकि सीरियल जो है एक तरह से आप कहिए कि छपाई होती है उसमें।
हम्म।
आपको, आप कैसा कर रहे हो, आप कितना कैरेक्टर पे काम कर रहे हो, वो इम्पोर्टेंट नहीं है कि कितने एपिसोड्स हम निकाल रहे हैं, कितना हम फुटेज निकाल लें और उसको एयर करें।
दिन के निकाल रहे हो। हाँ।
तो वो अगर कोई एक्टर होता है ना जो सच में अच्छा काम करना चाहता है, उसके लिए वो थोड़ा जो है मुश्किल है वो।
हाँ। हम्म। मुश्किल हो जाता है।
तो जो सच में आर्ट और अभिनय को ज़्यादा इम्पोर्टेंस देते हैं तो उनके लिए लगता है कि यार सीरियल नहीं करना चाहिए, क्योंकि वो उसमें थोड़ा सा करप्शन होने का चांसेस होता है कि करप्ट हो सकता है वो एक्टर, ताकि पैसा तो होता है, पैसा होता है, पैसा तो होता है।
हम्म। करेक्ट। तो पैसा बहुत होता है फिर। हम्म।
बहुत सारे एक्टर अभी तो जैसे स्ट्रगलिंग एक्टर हैं, वो भी अगर पैसे नहीं होते तो सीरियल में भी काम करते हैं मजबूरी में।
हम्म।
लेकिन जो जहाँ पे दिल लगता है वो तो फ़िल्में होती है और कंटेंट होता है, जहाँ पे आपका छोटा भी कैरेक्टर हो लेकिन वो फुलफिल करता है आपको, आपके आर्ट को, तो मज़ा आता है उसमें।
वो तो फिल्म है, कंटेंट, सही कह रहे हो। हम्म। बिल्कुल। फैमिली में कौन कौन है आपके?
फैमिली में मेरे मम्मी पापा हैं, भैया हैं, भैया की शादी हुई अभी पिछले ही साल, एक भतीजा हुआ बहुत प्यारा सा इसी साल।
हम्म। तो अब आपकी बारी है शादी की।
हाँ, बोल तो रहे हैं लेकिन प्रेशर नहीं है उस तरह से।
अच्छा, प्रेशर नहीं। फिर अ, पापा ने कब सपोर्ट करना शुरू कर दिया?
जी। आ, पापा जब मेरा NSD में हो गया उसके बाद से उन्होंने बहुत मतलब उस टाइम से मुझे एक्चुअली उससे पहले से ही क्योंकि उन्होंने मेरे मतलब कभी भी मेरे ऊपर उन्होंने ध्यान मतलब उस तरह से ध्यान तो है था ही लेकिन फाइनेंशियली वो नहीं था कि यार ठीक है जो करना है करो, जो करना है करो।
हम्म। हाँ। प्रेशर नहीं दिया।
फर्स्ट टाइम उन्होंने कोलकाता में जब जा रहा था तब उन्होंने कहा कि ठीक है तुम जाओ, अब तुम यही करना चाहते हो जाओ, कुछ एक छोटा सा मैं इतना अमाउंट तुमको दे पाऊँगा, वो भी कुछ छः महीने आठ महीने के लिए।
हम्म। हम्म।
मैंने कहा ठीक है आप दीजिए, तो <laughs> दिया उन्होंने।
हम्म।
और जब मेरा NSD में हो गया तो कुछ वहाँ के लोकल पेपर में आ गए, जो लोग मेरे गांव में ताने मारते थे वो लोग तारीफ़ें करने लगे।
आ, जिन्होंने कहा कि नचनिया बन गया।
हाँ, वो कहते थे अरे यार बादल तो, ऐसे मेरा निक नेम बादल है, तो बोले अरे यार बादल का तो शुरू से था उसमें, वो अच्छा करता था उसके अंदर।
हाँ, हाँ। ओह!
तो उनको जब उनके दोस्तों ने या उनके आसपास के लोगों ने जब कहा कि नहीं आपका लड़का अच्छा काम कर रहा है और ये अलग तरह का काम कर रहा है, इसमें सक्सेस हो जाएगा तो बहुत बड़ी बात है, हर कोई नहीं हो पाता है।
कहा। हम्म। हाँ।
तब लगा उनको कि चलो अच्छा हो रहा है। उसके बाद फिर यहाँ आने के बाद कुछ काम उन्होंने देखा तो अभी तो अभी तो सबसे ज़्यादा खुश वही रहते हैं, कुछ आए तो अपने हाँ हाँ सबको जाकर के सबके घर जाके दिखाते हैं वो कि ये काम किया है बादल ने।
बस दोस्तों को बताते हैं ये वगैरह। <laughs> सही है।
जी
सो, um, पापा का सपोर्ट मिल गया और सारी चीज़ें, तो अब कितना लग रहा है कि बॉम्बे में आने के बाद इतना काम कर लिया कि सक्सेस हो गए, ऐसा लग रहा है कि क्या बाकी है?
जी। मुझे लगता है कि सक्सेस मतलब ये एक तरह से ये हो जाएगा कहने का, बट सक्सेस मुझे लगता है कि मैं एक बहुत ही छोटे शहर से, गांव से, जो मैंने, अगर मैं अभी अगर सोचूं कि 20 साल पहले मैंने सोच मुंबई या फिर मैंने NSD का भी नाम नहीं सुना था, या क्या होता है, जैसे बिहार से हम आते हैं तो आप आप पढ़ने में भी आपको बहुत सारी चीज़ें होती है, सौ शौ ये सब दिक्कतें होती है, आप बोलते हो तो लोग मजाक उड़ाते हैं, तो वो सब चीज़ पार कर लेना, आप आप जिस इंस्टीट्यूट में जाने का सब सोचते हैं आप वहाँ जा वहाँ चले गए, आप मुंबई आ गए, आप आप काम कर रहे हैं, तो ये मेरे लिए मुझे लगता है कि सक्सेस है।
हम्म। हम्म, हम्म। हाँ। हम्म। यस। काफ़ी, काफ़ी। हम्म। काम कर रहे हैं। हाँ।
अब सक्सेस का पैमाना आप जितने इंसान की जितनी ज़रूरत बढ़ती जाती है, आप आप कभी भी आप खुश नहीं रहते। जैसे अगर आप आ, आ, कल को मैं कोई फिल्म कर लूँ या बहुत अगर बड़ा काम कर लूँ और अच्छा नाम हो जाए, तब भी मेरे अंदर कुछ रहेगा कि यार ये करना है, ये मेरे लिए फिर सक्सेस होगा, यहाँ चला जाऊँ तो मेरे लिए सक्सेस होगा।
रहेगा। ये करना।
तो मुझे लगता है कि मैं सक्सेस कर रहा हूँ, कर लिया है मैंने, इतना कुछ कर लिया, हाँ उस राह पे हूँ।
कर उस राह पर हूँ, सही ट्रैक पर हूँ।
अभी वो कब मिलेगा, कैसे मिलेगा, वो तो ऊपर वाला ही जानते हैं।
बिल्कुल।
हाँ जी।
अ, आपने सही कहा कि काफ़ी लोगों को नहीं पता कि NSD क्या है, NSD में कैसे जा सकते हैं, एग्ज़ाम कैसा दें।
हम्म हम्म। जी।
तो हमारे जितने व्यूअर्स हैं उनको आप एक बार बताओ कि एक्चुअली NSD का एग्ज़ाम कैसे दे सकते हैं, एडमिशन कैसे हो सकता है, प्लीज़।
अ, NSD जाने के लिए तो उनका जो है एक वेबसाइट है नेशनल स्कूल ऑफ ड्रामा का, तो उस पर आप जा कर के वहाँ पे हर साल वहाँ पे एप्लीकेशन आते हैं, आप वहाँ पे ट्राई आउट कर सकते हैं। वहाँ पे उसमें क्वालिफिकेशन जो है ग्रेजुएशन है, आप किसी भी एकेडमिक ग्रेजुएशन कर लिए हो तो आप उसमें अप्लाई कर सकते हैं।
हम्म।
अगर आपके पास कम से कम पाँच से दस दस नाटकों का अनुभव हो फुल लेंथ, तो आप उसमें अप्लाई कर सकते हैं।
हम्म।
और अभी तो जैसे मैं सिक्किम NSD से था तो उस वक्त आ, आ, एक साल का था, अभी पता नहीं दो साल का हो गया है शायद वहाँ पे, और दिल्ली में तीन साल का है, तो मेन दिल्ली में है, तो लोग वहीं पे ज़्यादातर वहीं पे ट्राई करते हैं।
हम्म। हम्म।
तो यही है, आप एप्लीकेशन उनके साइट पे जा कर के अप्लाई कर सकते हैं जब भी उनका आता है, अभी सोशल मीडिया पे उनका आ जाता है। और अभी तो बहुत ओपन है, आप आप कहीं से भी पता कर सकते हैं कि क्या है, आप सोशल मीडिया है, गूगल है, आप कर सकते हैं, आपके पास फ़ोन है।
यस
बस यही है कि अगर आप उसमें जाना चाहते हैं तो आपको थिएटर करना बहुत ज़रूरी है। आप जहाँ आप जहाँ से हैं वहाँ के कल्चर, वहाँ का ट्रेडिशन, आप आपको बहुत पढ़ाई करनी पड़ पड़ेगी। ऐसा लोग ऐसा मानते हैं कि थिएटर में कोई पढ़ाई, एक्टिंग करें तो कोई पढ़ाई की ज़रूरत नहीं है, बहुत पढ़ाई करनी पड़ती है आपको।
बहुत
आपको इंडियन थिएटर, वर्ल्ड थिएटर सब कुछ समझना पड़ता है, राइटर्स को पढ़ना पड़ता है कि क्या आ, उनका क्या है, डायलॉग याद होने चाहिए।
यस यस डायलॉग याद होनी चाहिए जब
तो आप अब जब तक पढ़ेंगे नहीं आपको आपको पता नहीं चलेगा।
बिल्कुल। सो, uh, कभी हुआ सेट पर कि ब्लैंक हो गए और सिचुएशन थोड़ी सी अजीब हो गई आपके साथ?
सेट पे तो नहीं हुआ है, स्टेज पे एक दो बार हुआ है, ब्लैंक हो गए और और ये होता है क्योंकि हम इंसान हैं, आप, आप, क्योंकि थिएटर एक ऐसी विधा है जिसमें कोई कट नहीं है।
हम्म। हम्म। बिल्कुल।
आप एक बार स्टेज पे गए, जैसे थिएटर जो है वो एक्टर का मीडियम है और फिल्म जो है वो डायरेक्टर का मीडियम है।
हाँ।
ऐसा मतलब हम मेरा मानना है कि ऐसा है कि अगर एक बार स्टेज पे चला गया एक्टर तो डायरेक्टर कुछ नहीं कर सकता, उनके हाथ में कुछ भी नहीं है।
हाँ बिल्कुल। हाँ। कुछ नहीं कर सकता।
अब एक्टर ही वहाँ राजा है, वो उसको जो लगेगा वही कर सकता है। तो तो वो जो प्रेशर होता है, परफॉर्मेंस का प्रेशर होता है, आपको डायलॉग याद करने होते हैं, आ, मतलब याद रहना चाहिए आपको, आप सीन में होते हैं आप, और एक्टर जो स्टेज पे होते हैं, इसलिए थिएटर क्यों कहते हैं कि थिएटर करना बहुत ज़रूरी है कि फिल्म आप कर रहे हैं तो आप पहले थिएटर करते हैं तो आप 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 कॉन्फिडेंट दिखते हैं उसमें, क्योंकि एक्टर जो होता है भागता है, विंग्स में जाता है, फिर कपड़े बदलता है, खुद कोई डिज़ाइनर नहीं होता है, उसको खुद का दूसरा कपड़ा पहनना होता है, कॉस्ट्यूम चेंज करना होता है, अगर कुछ मेकअप चेंज करना है तो वो खुद करेगा, फिर भागेगा उसका सीन, वो सुनता भी रहेगा कि <laughs> तो हर तरह से आपको मतलब होता है ना कि आप आप इतना अवेयर होते हो कि लाइट कहाँ है, को एक्टर को सुन रहे हो, इवन आप ऑफ स्टेज भी हो तो आपको को एक्टर को सुनना है कि कब मेरा सीन आएगा, कब मेरा वो होगा, क्या सीन चल रहा है।
यस। हम्म। यस। हाँ सब कुछ वापस करना है। हाँ। अवेयर हो। आपको लाइट भी लेनी है स्टेज पर भी। हाँ।
उसी बीच में बहुत सारी चीज़ें होते रहती है, तो आप पूरी तरह से अवेयर होते हो थिएटर में।
अवेयर होते लाइव लोग भी बैठे हुए हैं।
लाइव लोग बैठे हुए हैं। अब थिएटर एक ऐसा मीडियम है जहाँ पे आपको तुरंत रिएक्शन मिलता है।
हम्म।
आपको, आप परफॉर्म कर रहे हैं ना, आप परफॉर्म करेंगे, अगर आप खराब कर रहे हैं, आप कैरेक्टर नहीं है ना, तो ऑडियंस को दिख जाएगा और ऑडियंस वहाँ पे रिएक्शन भी दे देंगे आपको।
यस। हाँ।
ऐसा नहीं है कि आपको रिएक्शन जो है बाद में टीवी पे दिखाया जाएगा कि हाँ रिलीज होने का इंतज़ार करते हैं।
रिलीज़ होने का इंतज़ार करना है। ये।
तो इसलिए थिएटर जो है कमाल की चीज़ है,
NSD से पास आउट होने के बाद इंडस्ट्री में काम करना कितना आसान हो जाता है?
कुछ आसान नहीं होता है। आप आप देखिए हर साल छब्बीस लोग यहाँ दिल्ली से आते हैं और अभी तो दो तीन सेंटर हो गए, अभी और भी दूसरे दूसरे इंस्टीट्यूट भी है, जैसे बी एन ए है, N P school of drama है, तो लगभग सौ डेढ़ सौ लोग इंस्टीट्यूट से निकल के आते हैं और आते हैं मुंबई में, और वो भी सेम इसे ही स्ट्रगल कर रहे होते हैं, वो भी कास्टिंग डायरेक्टर्स को रीच आउट कर रहे होते हैं।
हम्म। हम्म हम्म। B N A यस। हम्म। मिलते हैं। हम्म।
और अगर आप बोलते भी हैं, हाँ ये होता है कि आप बोलते हैं अगर किसी कास्टिंग डायरेक्टर्स के पास मिलते हैं तो आप उनको कहते हैं कि मैं NSD से हूँ, तो वो थोड़ा सा आपको ट्रीटमेंट मिल जाता है कि चलो ठीक है ट्रेंड एक्टर होगा, इसके साथ काम कर सकते हैं, इसका इसका हाँ ट्रस्ट किया जा सकता है, इसको ऑडिशन भेज सकते हैं, है ना।
ट्रीटमेंट अलग मिलता है। हम्म। ट्रस्ट किया जा सकता है। हाँ।
तो वो भी बहुत थोड़ा सा है।
यस।
अब अब जो अभी जो चल रहा है वो लुक पे चल रहा है, वो पूछेंगे भी नहीं कि आप कहाँ से हो।
लो।
अगर आपने फ़ोटो भेजा और आपने इंट्रो अच्छा बना के भेज दिया, आपका लुक जा रहा है ना, तो आपको वो ऑडिशन भेज देंगे।
हम्म।
वो पूछेंगे नहीं कि क्या थिएटर किया आपने, क्या नहीं किया। फिर वो आपका ऑडिशन देखते हैं, ऑडिशन में आपके परफॉर्मेंस से वो जज करते हैं कि यार ये एक्टर, हाँ उसमें भी होता है कि लुक बहुत अच्छा जा रहा है तो वो, वो आपको वर्कशॉप से ट्रेनिंग दे करके वो एक्टिंग भी सिखा देंगे आपको।
इस पर आएगा नहीं आएगा।
<laughs> तो ये है, तो बहुत ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ता है, लेकिन एक्टर के लिए फ़र्क पड़ता है।
वो वाली चीज़ें चलती है।
आप हाँ, क्योंकि आप एक एकेडमिक पढ़ाई बहुत ज़रूरी है।
कि वो एक कॉन्फिडेंस आ
आप थिएटर करते हैं, ठीक है, आप अमेच्योर थिएटर किया या कमर जो भी आप कर रहे हैं, जहाँ पे जिस शहर में भी कर रहे हैं, आप बहुत प्रोफेशनली कर रहे हैं।
हम्म हम्म।
लेकिन एक एकेडमिक जो होता है, जो जिसमें आपका रूटीन होता है, सुबह से लेकर शाम तक आप थिएटर ही कर रहे होते हैं, है ना।
हम्म हम्म।
आपको कोई टेंशन नहीं होता है, आपको कोई फाइनेंशियल सोचना नहीं होता है, वो आपको स्कॉलरशिप देता है, आपको रहने के लिए देता है। तो जो एक एनवायरनमेंट मिलता है ना, तो उसमें क्या होता है कि आपका आर्ट जो है, आप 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 सिर्फ उसके बारे में सोचते हैं, आप दूसरी चीज़ों के बारे में नहीं सोचते हैं।
हम्म।
तो वो एक ज़रूरी होता है कि एक एकेडमिक पढ़ाई हो, आपकी रूटीन हो, आप सुबह उठ रहे हैं, योगा कर रहे हैं, फिर एक क्लास हो रहा है, फिर दूसरा क्लास हो रहा है, तीसरा क्लास हो रहा है, फिर आपके शोज़ हो रहे हैं, आप अलग अलग डायरेक्टर्स आ रहे हैं जो आपसे बातें कर रहे हैं, अपने एक्सपीरियंस शेयर करते हैं आपके साथ, तो
आप एज एक्टर अपने आप को बना रहे हो।
बना रहे होते हैं, ग्रो कर रहे होते हैं। उसमें भी होता है जो क्या है ना कि आ, मैं ये भी मेरा मानना है कि कोई इंस्टीट्यूट नहीं सिखाता है। वो सब बोलते हैं कि कोई इंस्टीट्यूट आपको नहीं सिखाता।
हम्म,
अगर आप NSD में, चलो ठीक है, आपने एक कोई नाटक का एक कोई सीन अच्छा प्रिपेयर करके वहाँ पे जा करके क्रैक भी कर लिया आपने, चलो ठीक है, आपने आपको शायद वो ऐसा नहीं है कि जो जज होते हैं वो सटीक ही जज करते हैं, कि होता है कि कोई अच्छा तभी कर पाया लेकिन वो नहीं करता बाद में, वो वैसा नहीं होता है।
हम्म, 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 हाँ,
तो उसमें एडमिशन हो जाने से आप एक्टर नहीं हो जाएंगे। आप दो साल तीन साल जितने साल हैं, आप कितनी मेहनत कर रहे हैं, आप कितना फोकस्ड हैं आप अपने काम को, क्योंकि वहाँ पे जब आपके पास हर सुविधा मिलने लगती है ना, तो बहुत भटकाव का भी जो है एक केस हो सकता है आपके साथ कि आप भट भटक भी सकते हैं, पॉसिबिलिटी रहती है कि आप भटक जाएंगे, है ना।
हम्म, हम्म, हम्म। भटकने पर आपने ही बताया तो काफ़ी अफवाहें हैं NSD को लेकर।
जी
पहले तो मैं आपसे जानना चाहूँगा कि वो दो तीन अफवाहें क्या हैं,
देखिए, क्योंकि मैं दिल्ली के NSD में मैं रहा नहीं हूँ,
वहाँ की अफवाहें बता दो।
तो वो कोई अफवाहें हाँ होती है कि भाई हॉस्टल होता है तो अपना एक, अब उसमें आ, क्या कहते हैं उसको, बहुत सारी चीज़ें अब मैं यहाँ पे कैसे बोलूँ।
एक दो अफवाह मतलब आपने भी सुनी, हमने भी सुनी, तो अ, मैंने सुना है कि 26 में से 20-22 बच्चे अलग राह पे अलग ट्रैक पर ही चले जाते हैं।
हाँ, आपने क्या सुनी है? हाँ हाँ
आर्ट बहुत कमाल का आता है लेकिन एक अलग ही कि
बिल्कुल बिल्कुल, वही तो मैं अभी कह रहा था ना कि, कि वो अलग राह पे इसलिए चले जाते हैं क्योंकि आ, कहीं ना कहीं वो आर्ट को लेके फोकस, मतलब वो सीरियसनेस उसके अंदर अभी तक नहीं आया।
ओके।
अगर आ जाए तो नहीं जाएंगे उनके लिए।
हम्म,
आप समझ रहे हैं, मैं अपनी बात बताऊं, जब मुझे लगा कि मुझे सच में करना है ना, तो मैं ढूंढ रहा था कि मैं किसके साथ करूं।
हम्म,
अब मैं शहर से, हम छोटा सा शहर है, वहाँ पे बहुत अमेच्योर थिएटर होता था, तो हमारे एक हिंदी के प्रोफेसर होते थे, वो वो डायरेक्टर थे, तो मैं उनके घर जाता था और वो दो दिन तीन दिन चार दिन मिलते भी नहीं थे।
यस, हम्म, हम्म,
वो देखते थे कि आता है कि नहीं आता है, ये रोज़ आता है कि नहीं आता है, और वो मिलते नहीं थे।
ओके, हाँ,
मैं घर से ऐसे निकल के उनके घर तक जाता था, फिर वापस आ जाता था, लेकिन मैं जाता रहा जाता रहा जाता रहा।
हम्म,
तो फिर उनसे पूछा कि मैं क्या करूं, तो उन्होंने कहा कि नहीं, तुम पेपर पढ़ो, तुम्हारा जो शब्द है उसकी शुद्धता पे ध्यान दो, क्या क्या बोलता है, उस शब्द का क्या मतलब है वो समझो आप।
हाँ, यस, हम्म,
तो मुझे लगा कि नहीं, पढ़ना चाहिए और उस तरह से पढ़नी चाहिए। पढ़ता तो पहले भी था, लेकिन उस तरह से नहीं पढ़ता था कि भाई ये शब्द को कैसे बोला जाता है। हर शब्द का एक आकार होता है, उसका एक फोनेटिक होता है, सम, समझ होती है कि उसको अगर आप समझ के बोलते हैं तो उस शब्द का अर्थ समझ में, इमोशन होता है।
एक इमोशन एक आर्ट।
यस, तो लगा कि यार पढ़ना चाहिए, पढ़नी चाहिए इस चीज़ों को, किताबें पढ़नी चाहिए।
हम्म,
तो पढ़ना शुरू किया, पेपर पढ़ना शुरू किया, क्योंकि उसमें बहुत आम बोलचाल की भाषाएं होती है।
हम्म,
तो उससे जो है आपका स्पीच का जो है प्रैक्टिस बहुत अच्छा होता है।
हम्म।
आप पेन लगाते हैं मुंह में, उसको पढ़ते हैं, तो ये सब अगर अगर किसी ने चलो गाइड कर दिया, बोल दिया कि ये करो तुम, और आप कर नहीं रहे हो, तो NSD में कोई थोड़े ना आता है कि भाई कोई एक ये बोल के लिए भाई ये मेरे तरफ से लो और तुम जो है रियलिस्टिक एक्टिंग करने लग जाओगे या फिर तुम बहुत अच्छा ये कर लोगे।
हम्म। हम्म। घुट के पिला देगा। हम्म।
तो आपको कोई बताएगा, रास्ता बताता है, है ना, कि ये रास्ता है, अगर आप इधर से जाएंगे तो आप जल्दी पहुंच जाएंगे, इधर से जाएंगे तो भी पहुंचेंगे, आप लेट से पहुंचेंगे।
यस। लेट से पहुंचे।
तो आप जाइए, प्रोसेस में जाइए, आप समझिए इस चीज़ को, क्योंकि एक्टर जब खुद नहीं अंदर से आएगा तो नहीं आएगा। क्योंकि ये बहुत ही, मुझे लगता है बहुत ही स्पिरिचुअल चीज़ है ये।
हम्म। बिल्कुल।
आप समझ रहे हैं एक्टिंग, अभिनय। आप जैसे मैं Satish Badal हूँ और अगर मैं किसी कैरेक्टर को करना चाह रहा हूँ तो मेरे मेरी जो आत्मा है मैं उसको बाहर निकाल रहा हूँ, और किसी और, अगर मैं आपको प्ले कर रहा हूँ तो मैं राघव की आत्मा को अपने अंदर ले रहा हूँ।
अपने अंदर ला रहा हूँ।
तो ये जो है ना, इसके लिए बहुत स्पिरिचुअल मुझे लगता है कि मैं अपना सोल निकाल के दूसरे का सोल मैं अंदर ले रहा हूँ और मैं वो बन जा रहा हूँ, है ना।
बिल्कुल। यस। परफेक्ट।
तो उसके लिए बहुत ऑनेस्टी चाहिए आपको, आपको ऑनेस्ट रहना पड़ेगा।
यस। सो कैरेक्टर की बात हो ही रही है, सो, एक सीन छोटा सा uh, जो मुझे हमारी टीम ने भेजा है कि प्लीज़ ये सतीश भाई से ज़रूर करवाना अगर करे तो, कि सीन ये है कि uh, आपकी शादी हो चुकी है, वाइफ का बाहर अफेयर है, आपको बाहर की दुनिया से पता चलता है कि उनका अफेयर चल रहा है, आपको अपनी वाइफ को बताना है कि आपको पता चल चुका है, थोड़ा सा इमोशनल टच देते हुए कुछ अगर अपनी तरफ से।
जी। कौन सा? हम्म। कि मेरी वाइफ को का अफेयर है।
आपकी वाइफ का बाहर अफेयर है, आपको बाहर की दुनिया से पता चलता है कि उनका अफेयर है, अब आपको अपनी वाइफ को ये बताना है कि आपको पता चल चुका है, इमोशनल टच से कुछ।
हम्म। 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 अरे सडनली कैसी थी फिल्म? तुम्हें पता नहीं, मुझे सब पता है। पागल समझा है मुझे, बेवकूफ समझा है। मैं पागलों की तरह यहाँ काम कर रहा हूँ और क्यों यार, क्यों किया, क्या कमी रह गई तुमको? ठीक है। <laughs> अभी जस्ट जो पता नहीं कुछ आ रहा था ऐसे।
Nice nice, it's superb. So एक चीज़ ये बताओ कि वैसे आपने अभी तो बहुत कमाल का ही किया और इतने अच्छा कर ही रहे हैं, लाइफ में कभी तो ऐसा मोमेंट आया होगा जब लगा हो कि नहीं यार मैं छोड़ देता हूँ, पापा सही कहते थे?
हम्म। नहीं, कभी नहीं आया, नहीं आया, क्योंकि ये मेरा मतलब ये मेरी चॉइस थी कि मैं मुझे इसमें आना है।
कभी नहीं आया? हम्म।
और हर्डल्स आए, तकलीफ़ें आई, और बट ये मूवमेंट नहीं आया कि मैं कभी ये छोड़ देता हूँ।
हम्म।
बहुत सारे एक्टर हैं जो सर्वाइव करने के लिए दूसरे दूसरे काम भी करते हैं, प्रोडक्शन में जुड़ जाते हैं या फिर कास्टिंग कर लेते हैं।
हम्म। हम्म।
मैंने वो भी नहीं किया कभी।
ओके।
मैं सिर्फ एक्टिंग को लेकर के ही आ, काम किया। मैं कभी भी कोई जॉब यहाँ पे आने के बाद, इससे पहले मैं थिएटर के दरमियान में करता था, यहाँ आने के बाद मैं सिर्फ एक्टिंग और अभिनय को ही सोचा।
ओके।
हाँ, कभी कभी बीच में मौका मिलता था तो मैं कहीं क्लास लेने के लिए चला जाता था, कोई बुलाते थे तो मास्टर क्लास या फिर इंस्टीट्यूट में क्लास लेने के लिए मैं जाता था।
ओके।
बाकी मैंने कभी भी आ, कोई कास्टिंग में जाने का नहीं सोचा या फिर मैं कोई दूसरे प्रोफेशन में जा कर के वहाँ सर्वाइव करने के लिए नहीं सोचा।
हम्म। अपने आर्ट पे इतना ट्रस्ट।
हाँ, मुझे था कि मुझे इस मुझे ट्रस्ट है क्योंकि मैंने इसमें समय दिया है अपना।
हम्म।
अ, देर सवेर सबको वो मौके मिलते हैं, आपके पास वो मौके आएंगे, आपको ग्रैब करना है, उसकी उस वक्त के लिए आपको तैयार रहना होगा।
यस। बिल्कुल।
जब आपके पास मौके आएंगे और मुझे लगता है कि जब वो मौका आएगा और मैं कहीं और फंसा हूँ, मैंने अपने क्राफ्ट पे काम ही नहीं किया, देखा ही नहीं, क्योंकि होता है ये एक ऐसा आर्ट है ना जिस मतलब कहते हैं ना इंस्ट्रूमेंट, आपका बॉडी इंस्ट्रूमेंट होता है।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। यस।
और ये ऐसा है कि प्रैक्टिस अगर आप नहीं कर रहे हैं या फिर जैसे बॉडी है आपका, अगर आप परफॉर्मेंस कर रहे होते हैं और आपका बॉडी आपका साथ नहीं दे रहा होता है, इसका मतलब आपका बॉडी ट्यून नहीं है।
हम्म, हम्म।
जैसे इंस्ट्रूमेंट क्या होता है ना कि अगर आप गिटार बजाते हैं तो रात को बजाते हैं, सुबह फिर से अगर बजाना हो तो उसको ट्यून करना पड़ता है आपको, तो एक रात में वो ट्यून उसका ख़राब होता है।
हम्म, हम्म।
तो तो ये बॉडी भी बहुत सारी चीज़ें इसमें चलती है, आप, आपका इमोशनल चीज़ें होती है, आपकी बाहरी दुनिया से बहुत सारी चीज़ें होती है जो आपको अफेक्ट करता है, उसको साइड रखते हुए आपको क्राफ्ट पे रहना होता है।
हम्म।
तो ये प्रैक्टिस है और आप तीसरी चीज़ों चीज़ें करने लगोगे तो आप छूट जाएगा, आपको ट्यून रखना पड़ेगा अपने बॉडी को।
हम्म। छूट जाएगा। सो, अ, अभी आपने एज अ ट्रेनर की बात की, तो, अ, काफ़ी इंडस्ट्री में ऐसा होता है कि कोई अगर NSDN है, वो मुंबई आने के बाद वो ट्रेनिंग लेना ही शुरू कर देता है, प्रॉपर क्लास, और अपने acting career को थोड़ा सा साइड कर देता है। क्यों ऐसा क्यों होता है?
एक्चुअली वही है, मतलब अगर आप मैं मुझे लगता है कि सब चाहता है कि वो कैमरे के सामने रहे, हमेशा रहे।
हम्म।
अगर वो कर रहे हैं ना तो उनकी कोई मजबूरी है, सबकी होती है, सबकी मजबूरी।
हम्म।
आप या तो आप बहुत तकलीफ़ नहीं सह सह सकते, आप आ, क्या कहते हैं, आपकी जो आपकी एक बेसिक ज़रूरतें होती है, आप यहाँ रहते हो, आपको पता है मुंबई कितना एक्सपेंसिव है, आपकी बेसिक ज़रूरतें हैं वो आप छोड़ नहीं सकते।
बिल्कुल। बिल्कुल। हम्म। बिल्कुल। यस।
अगर वो आपको फैमिली से सपोर्ट नहीं है, बहुत लोगों को फैमिली से सपोर्ट होता है कि चल ठीक है तू जब तक करेगा मैं हूँ तुम्हारे पीछे।
हम्म। यस। हम्म।
अब मुझे कभी ऐसा कोई सपोर्ट रहा नहीं, और रहा नहीं मतलब, और मेरे घर वाले अफोर्ड भी नहीं कर सकते कि वो मुझे सपोर्ट करे फाइनेंशियली।
हम्म। कि जाओ तुम। हम्म।
तो वो एक तरह से अच्छा ही हुआ मेरे लिए कि उन्होंने सपोर्ट, मतलब उस तरह अभी तो इमोशनली तो वो हमें हमेशा है मेरे साथ है, ये फाइनेंशियली नहीं किया तो उससे क्या हुआ कि हो गया कि मैं मैं आ, किसी पे डिपेंड नहीं रहता हूँ अभी।
हाँ। हमेशा साथ है। हाँ।
आज के टाइम में मैं कुछ ना कुछ करके कैसे भी करके मैं अपने आप को चला रहा हूँ।
मैनेज।
तो वो जो चीज़, वो कॉन्फिडेंस जो मुझे दिया वो प्राइसलेस है मेरे लिए।
हम्म। यस। हम्म।
तो अगर कोई कर रहे हैं तो उनकी मजबूरी होगी। सब चाहते हैं कि मुझे फिल्म मिले, आ, सब चाहते हैं कि मैं काम करूँ, कैमरे के सामने रहूँ, जितना रह सकूँ मैं रहूँ।
हम्म। बिल्कुल।
अगर नहीं हो पाता है, काम नहीं मिलता है, आपको पता है कि ये काम आता है, एक कोई आप प्रोजेक्ट कर लिया, अगर फिल्म पूरी चलनी चाहिए या सीरीज़ वो पूरी चलनी चाहिए तभी जाकर के आपको काम मिलेगा और काम मिलेगा।
हम्म। यस।
क्योंकि आप देखिए ना, हर दिन कितने सारे सीरीज़ आते हैं, फिल्में आती हैं, बहुत सारी शॉर्ट फिल्में आती है, बहुत एल्बम आती है, बहुत सारी चीज़ें आती है।
बिल्कुल। हम्म।
तो उसमें से कोई इक्का दुक्का प्रोजेक्ट होता है जो बहुत हिट होता है, उसके कैरेक्टर्स भी हिट होते हैं, तो उनको काम मिलना शुरू होता है।
हिट। यस।
अगर मैं बहुत मेहनत करके मुझे एक फिल्म मिल भी गई और वो फिल्म नहीं चली तो मुझे फिर से ज़ीरो से शुरू करना पड़ेगा।
हम्म। हाँ। यस।
तो ये रोज़ मतलब कुआँ खोदो पानी पियो ऐसा वाला है यहाँ पे सिस्टम।
मुंबई हर रोज मुंबई को बताना ज़रूरी है कि मैं ज़िंदा हूँ।
हाँ हाँ, मैं ज़िंदा हूँ। अब अब कब मिलेगा वो भी आप, आपको पता नहीं कि वो तीन महीना लग सकता है, छः महीने लग सकते हैं कि, और तो वो वो जो छः महीना है आप कैसे रहोगे, आप कि क्या करोगे अगर आपके पास सपोर्ट नहीं है तो।
यस। हम्म।
और इसको स्ट्रगल भी नहीं कहना चाहिए, स्ट्रगल ये यही तो है, यही चीज़ तो है जो आपको बूस्टअप करता है।
ये
और आप, आप जैसे सक्सेस हो जाते हो तो आप पीछे मुड़ के देखोगे तो कहोगे कि यार प्राउड फील करोगे अपने आप पे कि यार मैंने इस चीज़ को ओवरकम किया है ना, इसमें ही, इसमें रह के भी मैं अपने आर्ट को ज़िंदा रखा, काम किया मैंने।
यस। यस, वो हम्म।
तो वो जो छः महीने आठ महीने का गैप होता है, अब उस गैप में अगर आपकी चीज़ें हैं, ज़रूरतें हैं, तो why not, आप क्यों नहीं कर सकते, आप पढ़ा सकते हैं, क्योंकि आप वही काम कर रहे होते हैं जो करना चाहते हैं।
हाँ। हम्म। बिल्कुल।
जी जी, होता रहता है।
सो, अ, घर आना जाना कितने टाइम में आना जाना हो जाता है?
मैं साल में दो बार तो चला ही जाता हूँ, एक दो बार।
अब क्या फ़र्क देखते हो वहाँ जाते हो तो?
हाँ, अभी तो है, अभी तो लोग जब से Khakee रिलीज़ हुई तो बहुत लोग मेरे शहर में भी जानने लगे हैं, मतलब लोग मिलना चाहते हैं, मिलते हैं, तो वो चेंज मिला है।
हाँ। इंडस्ट्री में बहुत अलग अलग तरीके से काम के लिए ऑफर दिए जाते हैं, कभी हुआ आपके साथ?
हम्म। मतलब अलग तरह से
अलग तरीके से कि आप ये कर लो तो हम आपको ये काम देंगे, इस होटल आ जाओ। अब अरे ऑफर किसी को भी जा सकता है सर,
नहीं, मुझे देख के लगता है आपको कि मुझे ऐसे बुलाएंगे। नहीं, अभी तक तो thank गॉड मैं बचा हुआ हूँ।
बच्चे पर होता है ऐसा,
होता है, बिल्कुल होता है, इसमें कोई दो राय नहीं है कि होता नहीं है।
और कई लोग चले भी जाते हैं, ऐसा कोई ध्यान में है?
अब कोई मुझे बोल के तो कभी नहीं जाएंगे कि मैं वहाँ जा रहा हूँ।
अगर जा रहा है तो भी
वो बहुत जिगरी होगा जो बोलेगा, और बोलेगा कहीं बताना भी मत मुझे <laughs> तो मैं बता रहा, कुछ मिला नहीं।
कहीं बता रहा है वहां गया लेकिन मुझे कुछ मिला नहीं,
तो ये है, अब सबकी सबको काम चाहिए जिस तरह से जैसे भी हो, क्योंकि शहर बहुत ऐसा है ना कि आपको तोड़ता भी बहुत है।
अपने अपनी। हम्म,
अगर आप टूट गए ना तो आप निकल गए, फिर वो टिके रहना बहुत ज़रूरी है सच में।
हम्म, फिर निकल गए। यहाँ टिके रहना बहुत जरूरी।
टिके, अगर आप टिके रहेंगे ना तो आपको काम मिलेगा, और आप अपने काम को लेकर के ऑनेस्ट हैं तो आपको काम मिलेगा।
हम्म। ऑडिशन के लिए कभी आराम नगर वगैरह घूमे?
बहुत घूमा मेरा तो, मैं 2015 में आया था और 2020 में लॉकडाउन लगा।
हम्म।
तो लॉकडाउन से पहले, कोविड से पहले जो था, फिल्में और सीरीज़ किस प्लेनेट पे बनती है पता ही नहीं पता नहीं चलता था।
हम्म। पता ही नहीं था।
हम भटक रहे होते थे, वही दिनचर्या होती थी कि ग्यारह बजे बारह बजे तक खाना खा लिया, बैग लटकाया, निकल गया।
हम्म।
वो एक अलग तरह का स्ट्रगल था कि आप आराम नगर तो सेंटर है, आराम नगर भी जाते थे, महाड़ा, फिर सीरियल्स के ऑफिसेज के चक्कर लगाते थे जो सीरियल नहीं करना चाहते थे वो, क्योंकि हमारे पास ऑप्शन नहीं था।
हाँ। हम्म। हम्म। हाँ।
अब सीरियल भी अगर आप मुझे देखिए तो वो भी उस वक्त बहुत सारे टर्म्स होते थे, वर्ड्स होते थे, अप अप मार्केट है ना, तो मैं वो अप मार्केट में फिट नहीं होता था, तो वही not fit वाला सुनने को मिलता था।
चॉकलेटी बॉय। हाँ। हम्म। हुआ है कभी Not fit या काम आया हो चले गए?
बहुत हुआ है, अरे बहुत हुआ है, मतलब हर दिन सुनने को मिलता था not fit, not fit, not fit.
हम्म।
फिर मैं ऐसे हाथ किया, not fit. फिर आप उस वक्त ऐसा होता था कि उस वक्त खुशी तब मिलती थी जब कोई पे कहीं पे कोई बोलता था कि हाँ तुम फिट हो, है ना, और काम वो नहीं मिलता था।
आह,
एक ऑडिशन भी अगर कोई कहीं पे इंट्रो मिल जाता था, लगता था कि आज दिन भर जो मैं घूमा हूँ वो सफल हुआ, सक्सेस किया।
सिर्फ फिट। हाँ। हाँ।
और फिल्में और सीरी, सीरीज तो तब तब उतना वेब सीरीज का ऐसा आया नहीं था।
इतना नहीं था।
फिल्म तो रीच से ही बाहर था, मतलब कहाँ जाएं, किससे मिलने जाएं, कुछ आइडिया नहीं, कोई गॉड फादर नहीं, तो आप सब मेरे तरह बहुत सारे लोग भटकते रहे, लेकिन लेकिन लगे रहे।
इंडस्ट्री में
तो, तो वहाँ पे मैंने बहुत कुछ किया है। मैं जब आया था तो मैं जूनियर आर्टिस्ट का भी काम किया हूँ आने के बाद।
हम्म।
सो गॉडफ़ादर होना ज़रूरी है।
मतलब जूनियर आर्टिस्ट जैसा कार्ड बना के नहीं किया हूँ, लेकिन मैं क्योंकि सरवाइव करना था।
हाँ। इन चक्करों में पड़े कभी कितना पैसा दे दो, कार्ड बनवा लो, ये कर लो?
हाँ, अरे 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 अभी भी मैसेज आते रहते हैं किसी किसी के कि भाई ये है, मैंने कहा मत कर।
<chuckles> आपने कभी कार्ड वगैरह बनवाया, किसी को कास्टिंग वाले को पैसे दिए कि भाई ग्रुप में ऐड कर दे ये?
<laughs> अब मुझे भी आते हैं। नहीं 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 नहीं, मैंने नहीं दिया। मैं मैं एक मैं एक जेनिथ करके एक लेडी है जो कोऑर्डिनेशन करती है, तो जब मैं शुरुआत में आया था तो मेरे बहुत सारे दोस्तों ने कहा था कि वहाँ पे तुम ये कर लो, उनका एक चार्ज होता है, वो करोगे तो तुमको सीरियल में कुछ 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 काम मिलते रहेगा।
ये भी इंडस्ट्री में हाँ। हाँ। हुँ।
तो मैं वहाँ पे जा कर के कुछ हज़ार बारह सौ या पंद्रह सौ का एक होता था रजिस्ट्रेशन, तो वो एक दो साल के लिए होता था।
हुँ। यस।
तो उनके पास जाके इंट्रो दे दिया, तो कुछ छोटा मोटा काम एक दिन दो दिन तीन दिन का होता था तो कर लेता था।
हुँ, हुँ, हुँ।
लेकिन मैं किसी को बताता नहीं, मैं अपने घर वालों को भी नहीं बताता था कि मैं ये कर रहा हूँ।
सो अ, स ये कर रहा हूँ।
बहुत सारे सीरियल है, जैसे कि उस समय अशोका, जय बजरंगबली, ये सब बहुत सारे सीरियल आते थे, तो वो नहीं बताता था।
क्यों घर वालों को क्यों नहीं?
तो वो थोड़ा सा वो देख, अब देखिए आप मुंबई आप जैसे आते हो ना तो आप सबकी आशाएं हो जाती है कि आप ये टीवी पे आएगा, दिखेगा, लेकिन ऐसे दिखेगा तो ऐसे दिखने में भी वो खुश हो जाएंगे, वो खुश हो जाएंगे।
हुँ। वो खुश हो जाएँगे।
लेकिन मैं नहीं चाहता था कि ऐसे देखे कि यार ये कब करोगे, जब जबकि मैं छोटा सा एक किया था, एक क्राइम पेट्रोल जैसा ही था एक सीरीज, लेकिन उसमें मैं मेन विलन था, लीड था, तो मैंने हाँ मैंने कहा करूँगा मैं।
ऐसे देखिए। हाँ। हाँ, हाँ। ओके। हाँ।
और घर पे आया था, वो स्टार प्रवाह एक चैनल है, मराठी चैनल है, मराठी था वो, लक्ष्य करके एक शो था, मेरा पहला काम था मुंबई में, और उसमें मेन विलन मैं था, दो एपिसोड का था।
ओके। हाँ, हाँ। ओके, ओके। हुँ।
तो, तो वो मैंने बोला कि मैंने किया है, ये काम है। और जब 2015 में मैं आया था, अगस्त में मेरा ये काम गणपति के टाइम में, हाँ पहले साल में वो काम मिला और टीवी पे आया और सबने देखा, सब बहुत खुश हो गए कि चलो ठीक है अब इसको, हाँ स्टार्ट हो गया, काम मिलना शुरू हो गया।
मतलब पहले साल में आपको काम मिलना श हुँ। स्टार्ट हो गया।
तो जबकि वो कुछ नहीं है मतलब यहाँ के <laughs> बट वहाँ पे बहुत इसका हाइप हुआ कि हाँ।
हाँ, लेकिन अ, बहुत कुछ। इतने सारे काम किए जैसे सीरियल कर ली, वेब सीरीज़, फ़िल्म, आपका अपना फ़ेवरेट कौन-सा है खुद का कि हाँ, लगा यार ये काम करके मज़ा आ गया?
हाँ, जैसे कि Khakee में आ, जो मैंने किया वो मुझे मुझे बहुत मज़ा आया करके।
हुँ। नीरज पांडे सर की ना?
जी जी जी, नेटफ्लिक्स पे जो आई थी, तो वो एक बड़ा काम था मेरे लिए कि यार ये, और अंडरकवर, Mrs Undercover किया मैंने, उससे जस्ट पहले मैंने वो फिल्म की, तो वो फिल्म भी मुझे मतलब ऐसे मिली कि होता है ना कि एकदम लॉकडाउन के बाद से आया ही था, एकदम होपलेस था मैं कि यार क्या होगा अभी, क्योंकि सब लॉकडाउन में घर, लॉकडाउन में जैसे मार्च में लगा था तो मैं जून में गया था, तीन महीने रुका था यहाँ पे, फिर मैं गया घर और सब कुछ छोड़ के गया, सब ऐसे ही गए हैं घर, रूम छोड़ के, सब छोड़ के एकदम।
हुँ। हाँ। हाँ। लॉकडाउन में घर चले गए? हुँ। हाँ।
अब वहाँ गए कब ये होगा, फ्री होगा, तो अक्टूबर तक में लगा कि अब थोड़ा ठीक हो रहा है तो आते हैं।
हाँ।
और ना घर ना कुछ, मतलब सब चीज़ ज़ीरो से शुरू करना फिर से वो सारी चीज़ें, तो एकदम होपलेस आया था।
बिल्कुल। और जब वापस आए तो सब कुछ बदल गया।
हाँ, होपलेस आया आया था एकदम से। तो मेरे ऐसे ही मैं बैठा था कि किसको भेजूँ, क्या कहाँ से काम लूँ, तो मेरे एक दोस्त था, उसको फ़ोन किया, वो एडी करता है, मेरा बहुत पुराना दोस्त है।
हाँ। हम्म।
मैंने कहा क्या कर रहा है, तो बोला कि एक फिल्म कर रहा हूँ मैं। मैंने यार एक्टर तो क्या है, कुछ देखना है यार।
<laughs> कहाँ हो कुछ हो तो।
तो बोला अरे यार वो लेकिन वो कलकत्ता में शूट है और वहीं के एक्टर्स चाहिए।
हाँ।
तो मैंने कहा कि मैं काम किया हूँ, थिएटर किया हूँ कोलकाता में, तो मैं मैं कर लूँगा।
हाँ। हाँ।
बोला वहीं के एक्टर चाहिए, तो तुमको ना आने जाने का मिलेगा ना रहने का मिलेगा, कुछ नहीं मिलेगा।
हाँ।
मैंने कहा चलेगा, मुझे फिल्म चाहिए, मेरी पहली मुझे एक फिल्म करनी है।
यस। जिसमें राधिका आप्टे के साथ सीन है।
हाँ, बोला राधिका आप्टे, तो वो भी एक था।
हाँ।
तो तो उन्होंने कहा, उन्होंने कहा, उसने कहा कि ठीक है मैं बताता हूँ। फिर तीन महीने बाद को हो गया, मैं भूल भी गया। फिर उसने कॉल किया कि करेगा, मैंने कहा करूँगा। तो मैंने कहा, मैंने पूछ दिया कब है शूट, तो जैन में उसने कॉल किया 2021 में, बोला फरवरी में शूट है उसका, एक महीना का टाइम था, 25 दिन का।
हम्म। हम्म।
तो मुझे पता लगा 25 दिन बाद है। उसके बाद उसने पूछा, मुझे पूछा कि तुम्हें गाड़ी चलानी आती है, क्योंकि वो जो है ना अंडरकवर है, वो टैक्सी चलाता है, वो कोल, वो भी कोलकाता की पीली टैक्सी, वो पुरानी एम्बेसडर कार जो होती है उसका स्टेयरिंग ऐसा होता है।
हम्म। टैक्सी चलाता। हम्म। पुरानी वाली, यस।
और मुझे बोला कि तुम कार चलाना जानते हो तुम? तो आप यकीन मानिए राघव भाई, मैंने आज तक कभी भी आ, मतलब ड्राइविंग सीट पे भी नहीं बैठा था, मैं कभी गाड़ी नहीं चलाया, मैं मतलब देखा भी नहीं था कि क्या होता है, कैसे ड्राइव ड्राइविंग होता है, मैंने सीखा नहीं ड्राइविंग।
हाँ। हाँ।
और मैंने कहा यार अभी पहला काम है और यही ये आ गया।
ये थोड़ा सा
कोई भी होता वहाँ पे तो बोल देता मुझे नहीं आती है, मैंने बोला आती है।
बिल्कुल। सारे हथियार तैयार कर लिए थे एक्टिंग के।
मैंने बोला आती, मैंने कहा कुछ, मैंने कहा आती है, मैंने कहा मेरे पास बीस दिन का टाइम है, मैं सीख लूंगा, ये मैं चैलेंज लूंगा। मैंने कहा मुझे आती है। तो बोला दोस्त बता, सही बता, अगर कौशल सुन रहा है तो उसको पता है ये चीज़। तो, तो उसने कहा कि दोस्त सही सही बताओ, रिस्क वाली बात हो जाएगी और तुमको राधिका आप्टे को ही लेके वो पूरा है, वो सीन तुम्हारा है वो, और ड्राइविंग भी करना है, डायलॉग देना है, गन्स देना है, ये सारी चीज़ें देनी है, तो सच सच बता, तो आती है ना, नहीं तो मेरी बेइज्जती हो जाएगी। मैंने अरे तू पागल है क्या, मैं बता रहा हूँ ना आती है, अभी क्या बोलूँ।
हाँ।
बोला चल ठीक है ऑडिशन करते हैं। मैंने ऑडिशन किया, मेरा हो गया।
अब
अब जब हुआ तब लगा अब क्या कर रहे हैं, अब वो तो आप वहाँ मतलब लग गई मेरी एकदम।
अब क्या करें, गाड़ी कैसे सीखे?
तो मैंने गया, मैं एक ड्राइविंग स्कूल यहीं पे वर्सोवा में मैंने ज्वाइन किया।
अरे।
अब वो पंद्रह बीस मिनट का होता है, वो आपको चलवाते हैं, सिखाते हैं, तो उसमें भी ड्राइव आपको इतना ये रहता है कि मैं तो मेरे बगल में है, मैं कुछ करूँगा तो तो आप सही से सीख नहीं पाते।
हाँ। तो वो साइड वाले रोक ले।
जब तक आप अकेले गाड़ी नहीं घुमाए तब तक आप वो सीख वो सीखना सीखना नहीं होता, वो समझना होता है सिर्फ।
खुद। बिल्कुल सही है।
तो मैंने उसके साथ थोड़ा थोड़ा सीखा कि क्या होता है, वो भी ऑटोमेटिक था, आई ट्वेंटी कार थी तो, और वो पीली टैक्सी कार है।
हाँ। वो पुरानी वाली।
हाँ, तो तो वो मैंने सीखा। तो फिर प्रोडक्शन से कॉल आया कि एक कार चलाते हुए वीडियो भेजिए।
ओके।
तो वो भी मैंने चीट करके
वीडियो तो वही बन गया। <laughs>
भेज दिया। अब ऐसा नहीं कि डायरेक्टर मैम जो है अनुश्री मेहता, वो बहुत ही स्वीट, बहुत कमाल की हैं, उनको भी समझ में आया आया होगा, I don't know, उनको पता, उन्होंने मुझे बाद में बोला कि मुझे थोड़ा लगा था कि तुमको नहीं आती है, लेकिन मैंने वो जब आप देखोगे तो पता ही नहीं चलेगा कि, कि वो गाड़ी नहीं आती चलानी।
हम्म। हाँ। पता ही नहीं चल रहा है। हम्म, क्योंकि गाड़ी चलाते हुए भी काफ़ी एक्टिविटीज़ हैं तो वो सब कर लिया आपने तो।
तो मैं सीखा और हाँ, वो भी ऑटोमेटिक था, वो ड्राइव जो मास्टर जी बैठे हुए थे होते थे, अगर इधर उधर ज़्यादा होता था तो ब्रेक मार देते, तो आपको लगता था कि भाई कुछ भी गलत होगा तो ये मार लेंगे, तो गाड़ी तो ऐसे थोड़े ना सीखेंगे कि अब मैं ज़्यादा एक्सेलेटर मारूँगा तो वो ब्रेक तो मार ही देंगे, तो कोई दिक्कत नहीं, टेंशन नहीं।
हाँ। <laughs> हाँ। यस।
तो मैं भेज तो दिया, फिर आ, मुझे लगा कि यार अब ये चैलेंजिंग हो, क्योंकि मैं अगर वहाँ जाऊँगा, वहाँ पे अगर मैंने कुछ ऐसा वैसा कर दिया तो मुझे तो बेइज्जती होगी होगी, मेरा दोस्त जो था उसकी भी बेइज्जती हो जाएगी और ख़राब लगेगा, तो वो नहीं होनी चाहिए।
हम्म हम्म।
तो मैं जिस दिन शूट था उसे तीन दिन पहले कलकत्ता चला गया।
ओके।
वहाँ जा कर के मैं इस
अपने खर्चे से कि प्रोडक्शन ने दिया?
नहीं, नहीं, प्रोडक्शन को कुछ पता नहीं, प्रोडक्शन को पता था कि कलकत्ता में ही रहता है, कोलकाता का ही है ये बंदा, उनको कुछ पता नहीं था।
पहले ही मना कर ओके। हाँ।
मैं अपने एक्सपेंस से गया क्योंकि मुझे फिल्म करनी थी।
हम्म, काम करना।
हाँ, तो मेरी बहन की शादी थी, मेरी मतलब मेरी बहन थी, मामा की लड़की थी, बहुत ही क्लोज थी, उसकी शादी थी, लेकिन छोड़ के जाना पड़ा, एकदम शादी के डेट में ही वो तो मैं तीन दिन पहले चला गया कोलकाता।
हाँ। हम्म। अरे।
मैं एक छोटा सा किसी दोस्त के घर पे भी नहीं रुका, एक छोटा सा कमरा लिया खुद ही गया उस प्लेनेट ही जा करके एक टैक्सी ड्राइवर जो होते हैं बंगाली, और वो लोग टैक्सी आपका नहीं देंगे चलाने के लिए, कुछ भी आप कितना भी पैसे दे दो।
हम्म, हाँ। बिल्कुल बिल्कुल। हाँ।
तो मैं उनको बोलता था मैं तुम आपको पाँच सौ रुपये हज़ार रुपये दूंगा, आप मुझे पंद्रह मिनट की टैक्सी चला दीजिए, क्योंकि मुझे होता था, पता था कि मैं सेट पे जाऊंगा तो मुझे वो टैक्सी देंगे, कुछ ना कुछ किसी ना किसी बहाने से बोलेंगे आगे कर दो पीछे कर लो।
देंगे। यस।
तो मैं गया, नहीं दे रहे थे। फिर मैंने कहा कि मैं आपको तीन हज़ार दूंगा, एक दादा को बोला, तो वो रेडी हो गए।
हाँ।
उनको लगा कि यार दिन भर का कमाई एक बार में हो जाएगा, तो उन्होंने रिस्क लिया और बोला कि चलो दादा उधर से अपना उधर ले गए। फिर फिर मैंने वो टैक्सी समझा कैसे कैसे ऑपरेट होता है, लेकिन चलाया तो नहीं तो उस तरह से आप कैसे, और आपको प्रेशर आप समझ सकते हो।
हाँ, किस तरह से? हम्म,
फिर सेट पे गया तो मुझे पता था किसी न किसी बहाने बोले कि वो सेट पे आ रहा है तो बादल हटा लो, तो मैंने बजरंग बली का नाम लेके हटा तो दिया।
हाँ।
फिर जब राधिका मैम आई एंड जो सामने ही कैमरा लगाया गया बोनेट पे, तो आप समझिए कि आप कैमरा लगा हुआ तो आपको देखने का भी होता है वो।
ओके। क्या फील होगा?
पीछे राधिका आप्टे जी बैठी, तब मेरा गला सूखने लगा। अब क्या होगा, आप समझ सकते हो उस परफॉर्मेंस, मैं एक्टिंग नहीं सोच रहा था कि मैं परफॉर्मेंस कैसा करूंगा।
मैं तो नया-नया ड्राइवर हूँ। मैं गाड़ी कैसे
और वो जो सीन था वो मोनोलॉग था पूरा, उसमें मैं ही, आप अगर वो सीन देखेंगे पूरा डायलॉग मेरा है कि मैं, और मैं पान वान खाता हूँ, वो बिहारी टाइप का है, वो बना हुआ है, वो अंडरकवर एजेंट है, वो फोर्स है, और वो उनको लिया, उनको भी पता नहीं, राधिका आप्टे को भी नहीं पता कि ये हमारे ही फोर्स से है।
बिल्कुल। हाँ। बिल्कुल। यस। हाँ, बिल्कुल।
और वो बहुत मस्त मौला टाइप का इंसान है, उनको गन देता है, वो कैमरा देता है कि ये करना, मैं आपके आसपास रहूँगा, तो वो पूरा मोनोलॉग है उसका।
लगभग दस पंद्रह लाइन का लाइन, दस पंद्रह लाइन के डायलॉग थे वो, जिसमें सिर्फ राधिका आप्टे जो है वो हूँ कर रही होती हैं।
हाँ। हाँ, हाँ, बिल्कुल।
तो मैं कहा, मुझे वो एक्टिंग का कोई प्रेशर मतलब वो था ही नहीं, मुझे प्रेशर था कि गाड़ी कैसे चलाऊंगा, आप सब समझ सकते हो।
गाड़ी कैसे चला
देन उस पर जाके मैंने बोला कि मैं पान खाऊंगा, वो कैरेक्टर को एकदम ऐसे करा, बट थैंकफुली कुछ हुआ नहीं। और वो
और वो सीन जब निकल कर आया तो कहीं नहीं लगा कि ड्राइविंग नई नई सीखी है।
किसी को नहीं लगा कि गाड़ी, किसी को पता ही नहीं चला। मैं डबिंग में मैम को बोला मुझे गाड़ी नहीं चलानी आती थी, पता है आपको।
सही।
अगर मैं मना करता तो मना कर देते वो।
हाँ, बिल्कुल, बिल्कुल। अब बात करें आने वाले प्रोजेक्ट की तो कौन-कौन से प्रोजेक्ट देखने को मिलेंगे?
आ, मेरे आने वाले प्रोजेक्ट में भी एक है बीबीसी के साथ एक शिखर होम करके, जो इन शर्लॉक होम का इंडियन एडेप्टेशन है, तो वो है के के मेनन के साथ मुझे काम करने की बहुत इच्छा थी, तो वो है एक अच्छा काम है उसमें भी।
हम्म। ओके। नाइस। अरे। हम्म।
और अभी एक फिल्म मिली है मुझे जो ज़्यादा मैं रिवील नहीं कर सकता हूँ, और बट वो राजकुमार राव के साथ है।
और हाँ, बिल्कुल। राजकुमार राव के और बहुत जल्दी शूट होगा इसका।
जी जी, राजकुमार राव जी के साथ। हाँ, अगस्त में उसका शूट होने वाला है, तो वो एक बड़ा ब्रेक है, अच्छा काम है उसमें, मतलब अब तक का बड़ा काम।
अरे बहुत। So thank you so मच, आज आपसे बात करके बहुत अच्छा लगा। हमारे जितने व्यूअर्स हैं उन सबको क्या मैसेज देना चाहोगे?
आ, जो भी हैं, जो भी जिस भी फील्ड में काम कर रहे हैं, आप लगे रहिए, मेहनत करते रहिए, आप मिलेगा वो काम मिलेगा आपको, जो भी आप चाहते हो मिलेगा, यही यही कहना चाहूँगा।
All right, thank you so much. आज हमारी बहुत सारी बातचीत हुई बहुत कमाल के एक्टर सतीश भाई से, इनसे बात करके बहुत अच्छा लगा। एंड अब आप कमेंट करके ये बताइए कि हम नेक्स्ट कौन से आर्टिस्ट से बात करें। Thank you so much, stay tuned.
फिल्मों की ताजा खबरें क्यों मिस करना? अभी सब्सक्राइब करो Indian Film History और अंदर की बातें जानो। बॉलीवुड की दुनिया का टिकट बस एक क्लिक दूर।
बॉलीवुड के बिना रह नहीं सकते? फिल्मी शॉर्ट्स ऐप डाउनलोड करें और चलते फिरते मनोरंजन का मजा लें। झटपट, चटपटी और पूरी बॉलीवुड वाली खबरें। फिल्मी शॉर्ट्स ऐप आईओएस और एंड्रॉइड दोनों पर मौजूद है।
एंटरटेनमेंट की दुनिया में चांस पाने का एक आसान तरीका, फिल्मी जॉब्स ऐप अभी डाउनलोड करें और बॉलीवुड की दुनिया में कदम रखें। Available for iOS and Android devices, please download Filmy Jobs app.